हेलो बच्चों, आज हम लोग जानेंगे ABCD और उसके साथ ही साथ कलर्स के नेम। तो आइए मैं आपको क्या बताती हूँ वाटर कलर्स के नेम। ये देखिए कौन सा कलर है, ये है white colour, green colour, yellow colour, red colour, brown colour और देखिए ये है ऑरेंज कलर। तो आइए बच्चों अब हम लोग कलर्स को फिल करेंगे। तो पहले क्या आता है, पहले आता है ए। तो ए में हम कौन से कलर को फिल करते हैं, आइए देखते हैं। ये है ऑरेंज कलर। तो ए में हम करते हैं ऑरेंज कलर को। ए फॉर क्या होता है, ए फॉर होता है एप्पल। एप्पल मीन्स होता है सेब। ए के बाद क्या आता है, ए के बाद आता है बी। तो देखिए हम बी में कौन से कलर को फिल करते हैं, ब्राउन कलर को। बी फॉर क्या होता है, बी फॉर होता है बॉल। बॉल मीन्स होती है गेंद। तो देखिए बी में कौन सा कलर फिल हुआ है, ब्राउन कलर। बी के बाद क्या आता है बच्चों, बी के बाद आता है सी। तो आइए हम सी में कौन से कलर को फिल करते हैं, रेड कलर को। सी फॉर होता है केक। क्या होता है बच्चों C for? C for cake होता है। तो आइए अब सी के बाद क्या आता है देखते हैं। सी के बाद आता है डी। ये है ऑरेंज कलर। डी फॉर होता है डॉग। डॉग मीन्स होता है कुत्ता। डी के बाद क्या आता है, डी के बाद आता है ई। ये है light green colour. E for होता है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। ई के बाद आता है एफ। ये है रेड कलर। एफ फॉर होता है फैन। फैन मीन्स होता है पंखा। एफ के बाद आता है जी और ये है येलो कलर। तो जी में हम करते हैं येलो कलर। जी फॉर होता है गन। गन मीन्स होती है बंदूक। क्या होती है गन मीन्स? गन मीन्स बंदूक होती है। तो देखिए जी में येलो कलर फिल हो गया। जी के बाद क्या आता है, जी के बाद आता है एच। तो आइए एच में कौन से कलर को फिल करते हैं, ग्रीन कलर को। एच फॉर क्या होता है बच्चों, एच फॉर होता है होम। होम मीन्स होता है घर। क्या होता है होम मीन्स? होम मीन्स घर होता है। एच के बाद क्या आता है, एच के बाद आता है आई और ये है व्हाइट कलर।
आई फॉर होता है आइसक्रीम। आई के बाद क्या आता है? आई के बाद आता है जे। यह है light green colour. J for होता है जेलीफिश। जे के बाद क्या आता है? जे के बाद आता है के। ये है देखिए रेड कलर। के फॉर होता है किंग। किंग मीन्स होता है राजा। के के बाद क्या आता है बच्चों? के के बाद आता है एल। ये है देखिए येलो कलर। एल फॉर होता है लॉयन। लॉयन मीन्स होता है शेर। एल के बाद आता है एम और ये है ऑरेंज कलर। तो एम में हम करते हैं ऑरेंज कलर। एम फॉर क्या होता है? एम फॉर होता है मैंगो। मैंगो मीन्स होता है आम। क्या होता है बच्चों मैंगो मीन्स? मैंगो मीन्स आम होता है। तो देखिए एम के बाद क्या आता है? एम के बाद आता है एन। तो आइए हम एन में कौन से कलर को फिल करते हैं? ब्राउन कलर को। एन फॉर क्या होता है बच्चों? एन फॉर होता है नोज। नोज मीन्स होती है नाक। एन के बाद क्या आता है? एन के बाद आता है ओ। और ये है देखिए रेड कलर। तो ओ में हम करते हैं रेड कलर। ओ फॉर होता है आउल। आउल मीन्स होता है उल्लू। क्या होता है आउल मीन्स? आउल मीन्स उल्लू होता है। ओ के बाद आता है पी। तो आइए हम पी में कौन से कलर को फिल करते हैं? रेड कलर। पी फॉर होता है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल मीन्स होता है अनानास। पी के बाद आता है क्यू। ये है येलो कलर। क्यू फॉर होता है क्वीन। क्वीन मीन्स होती है रानी। क्यू के बाद क्या आता है बच्चों? आर आता है। ये है sky blue colour. R for होता है रैबिट। रैबिट मीन्स होता है खरगोश। आर के बाद आता है एस। ये है येलो कलर। एस फॉर क्या होता है? एस फॉर होता है शिप। शिप मीन्स होती है पानी वाली जहाज। एस के बाद आता है टी। क्या आता है? टी आता है। और ये है देखिए ग्रीन कलर। टी फॉर होता है ट्री। ट्री मीन्स होता है पेड़। तो देखिए टी में कौन सा कलर फिल हुआ है? ग्रीन कलर। टी के बाद क्या आता है? टी के बाद आता है यू. तो आइए हम यू में करते हैं व्हाइट कलर।
You for क्या होता है? You for होता है यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म मीन्स होता है ड्रेस। यू के बाद क्या आता है? यू के बाद आता है वी. ये है येलो कलर। वी फॉर होता है वेजिटेबल। वेजिटेबल मीन्स होता है सब्जी। वी के बाद आता है डब्ल्यू। ये है sky blue colour. W for होता है वाटर। वाटर मीन्स होता है पानी। डब्ल्यू के बाद क्या आता है बच्चों? डब्ल्यू के बाद आता है एक्स। ये है ऑरेंज कलर। एक्स फॉर होता है एक्सरे। एक्स के बाद क्या आता है? वाई आता है। तो आइए हम लोग वाई में कौन से कलर को फिल करते हैं? ऑरेंज कलर को। वाई फॉर क्या होता है? वाई फॉर होता है याक। याक मीन्स होता है पहाड़ी सांड। वाई के बाद क्या आता है? वाई के बाद आता है जेड। ये है देखिए ब्राउन कलर। जेड फॉर होता है जेब्रा। जेब्रा मीन्स होता है चित्तीदार घोड़ा। तो देखिए जेड में कौन सा कलर फिल हुआ है? ब्राउन कलर। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक।